आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, our question is nucleus of the cell was discovered by. अगर हम बात करें आपके न्यूक्लियस की तो ये आपका ब्रेन ऑफ द सेल होता है, जिसमें क्या होता है, आपका जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है, जो कि पूरे की पूरी बॉडी को, या हम कह सकते हैं पूरी बॉडी के अंदर या सेल्स के अंदर जो आपकी पर्टिकुलरली मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती है या मेटाबॉलिज्म हमें जो देखने को मिलता है या जो सारा कंट्रोल देखने को मिलता है वो आपका ये ब्रेन करता है, जिसको हम न्यूक्लियस बोलते हैं। तो इस न्यूक्लियस को डिस्कवर करने वाले साइंटिस्ट कौन थे ये हमसे पूछ रखा है। ऑप्शंस में हमें दे रखे हैं रॉबर्ट हुक, ल्यूवेनहोइक, रॉबर्ट ब्राउन या विर्चो। अगर हम बात करें आपके दिए गए ऑप्शंस में से तो जो रॉबर्ट हुक थे उन्होंने क्या डिस्कवर किया था, उन्होंने आपकी सेल को डिस्कवर किया था जो कि सबसे स्मॉलेस्ट एंड सबसे फंक्शनल यूनिट है। आपके बी ऑप्शन में हमें दे रखा है ल्यूवेनहोइक, ये एंटोन वॉन ल्यूवेनहोक है जिन्होंने सबसे पहले क्या डिस्कवर किया था, बैक्टीरिया को डिस्कवर किया था। तो आपके न्यूक्लियस को डिस्कवर करने वाले आपके जो साइंटिस्ट थे वो थे आपके रॉबर्ट ब्राउन। तो ऑप्शन नंबर जो हमें सी दे रखा है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। अब अगर हम बात करें आपके पर्टिकुलरली ये जो विर्चो है इन्होंने क्या किया था, इन्होंने आपके डिस्कवर किया थे क्या, ये आप इन्होंने दी थी सेल थ्योरी जो कि आपकी मॉडिफाई की गई थी इनके द्वारा, क्योंकि स्केलेडन एंड स्क्वान नाम के दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने सेल थ्योरी दी थी, पर इन्होंने मॉडिफिकेशन किया था इस पर्टिकुलर थ्योरी का। तो आपके दिए गए क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग आपका जो राइट आंसर हो जाता है that the nucleus of the cell was discovered by Robert Brown. So option number C is the answer with this. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।